Hello friends, welcome back my channel. I hope आप सब अच्छे होंगे फ्रेंड्स। आज हम बनाने जा रहे हैं बच्चे और बड़ों बड़ों सभी की पसंद आने वाली रेसिपी मैगी स्पेशल, जो कि कई बार आपने बनाई होगी, लेकिन आज मैं किस तरीके से बनाऊँगी ये सब मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और मैगी बनाऊँगी बिल्कुल इस तरीके से कि आपकी मैगी बिल्कुल खिली खिली बनेगी, बिल्कुल चिपकेगी नहीं, आपका एक एक वेजी का टुकड़ा नज़र आएगा बिल्कुल, और खाने में भी टेस्टी लगेगी और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आती है। तो कैसे बनाएँगे ये सब शेयर करूँगी आपके साथ अपनी इस वीडियो में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है कुछ मैगी लिया मैंने, उसको मैंने यहाँ क्रश करके रख लिया, इस तरीके से टुकड़े करके रख लिया है। और अब हमें इसे बॉयल करना है। तो बॉयल करने के लिए मैंने पहले से ही पानी को गर्म करने रख दिया था। पानी की क्वांटिटी कुछ फिक्स नहीं है, जितनी आपकी मैगी आप उसके अकॉर्डिंग पानी ले सकते हैं। तो मैंने इसको खूब अच्छे से गर्म करना है पानी को। जब पानी खूब अच्छे से बॉयल होने लग जाए तब हमें इसके अंदर मैगी को डिप करना है सिर्फ एक मिनट के लिए। हमें इसे खूब अच्छे से पकाना नहीं है, सिर्फ एक मिनट के लिए हमें मैगी को डिप करके निकालना है। तो जब हमारी मैगी यानी कि थोड़ी सी गल जाए, ज़्यादा हमें इसे पकाना नहीं है। तो एक मिनट के लिए मैंने मैगी को यहाँ पे डिप करने के लिए बहुत ज़्यादा गर्म पानी में रख दिया है उबलने के लिए। तो यहाँ पे एक मिनट हो चुका है और मैगी भी हमारी कुछ कुछ सॉफ्ट हो चुकी है। और अब हम इसका पानी जो है अच्छे से निकाल लेंगे और इसका पानी एकदम से निकल चुका है। और देखिए इस तरीके से मैगी हमारी तैयार है उबल कर, तो और खिली खिली सी है, बिल्कुल भी चिपकी हुई नहीं है। तो यहाँ पे मैंने मैगी को तैयार कर लिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे वेजिटेबल्स। तो क्या क्या, तो यहाँ पे मैंने एक गाजर ली थी बारीक कटी हुई, एक प्याज लिया था बारीक कटा हुआ, एक ग्रीन चिली और थोड़ा सा बंद गोभी यानी कि पत्ता गोभी बारीक कटा हुआ। और इसके अंदर हम डालेंगे थोड़े से हरे मटर। तो आप फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कच्चे हरे मटर इस्तेमाल किए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे कढ़ाई ली है। कढ़ाई का ऑयल को अच्छे से गर्म कर कर लिया है मीडियम फ्लेम पे। और अब हम इसके अंदर डालेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज। इसको हमें सिर्फ एक मिनट तक सिर्फ फ्राई करना है फ्रेंड्स, हमें इसको ज़्यादा गोल्डन लाल नहीं करना है। सिर्फ एक मिनट के लिए हम इसको अच्छे से पकाएंगे ताकि जो इसका कच्चापन है वो चला जाए और प्याज हमारा थोड़ा सा फ्राई हो जाए। तो इसको एक मिनट तक हम इसको इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। जब प्याज हमारा अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो अब हम इसके अंदर डालेंगे दूसरी वेजिटेबल्स। तो यहाँ पे मैं जो गाजर थी एक बारीक कटी हुई वो भी इसमें ऐड कर देती हूँ और थोड़ा सा बंद गोभी था यानी कि पत्ता गोभी, उसको भी ऐड कर देती हूँ बारीक कटा हुआ, और एक ग्रीन चिली बारीक कटी हुई, इसको भी मैं इसी में ऐड कर देती हूँ। और इसमें थोड़े से जो कच्चे मटर थे हरे, वो भी मैं इसके अंदर ऐड कर देती हूँ।
इस तरीके से हम इसको एक से दो मिनट तक अच्छे से फ्राई करके फ्राई कर लेंगे। अब हम इसे एक से दो मिनट तक अच्छे से फ्राई करेंगे। इसको फ्राई करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे खाने वाला, ताकि जो हमारी वेजी है वो अच्छे से पक जाए। यानी कि जैसे गाजर है और मटर थोड़े हार्ड होते हैं, उनको थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, तो इसमें थोड़ा सा मैं स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देती हूँ और इस, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी सी हमारी जो वेजी है वो सॉफ्ट हो जाए, खासकर गाजर और जो मटर है वो। और अब हम इसके अंदर थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे टेस्ट के लिए, ताकि जो मैगी हमारी है थोड़ी सी चटपटी बन जाए। आपकी इच्छा है, आप डालें चाहे ना डालें, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मैंने यहाँ पे थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर ऐड किया है। और एक मिनट के लिए सिर्फ हम इसे एक मिनट के लिए कवर करेंगे, ताकि जो वेजी हमारी है वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए, कहीं से भी कच्ची ना रहे। तो यहाँ पे एक मिनट हो चुका है, मैंने इसको खोल के देखा है तो देखिए थोड़ा सा हमारी जो गाजर और मटर है वो सॉफ्ट हो चुकी है। और अब हम इसमें डालेंगे, तो यहाँ पे मैंने जो मैगी थी जो बॉईल करके रखी थी, अब वो मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। और इसको इस तरीके से मैं अब इसके अंदर जो मैगी के मसाले आते हैं फ्रेंड्स पैकेट के अंदर, वो मैं बारी-बारी से कट करके इसमें ऐड कर दूँगी। जितने भी आप पाउच डालना चाहें वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो इसके अंदर तीन या चार पाउच आते हैं मैक्सिमम, या पाँच छः भी आते हैं, तो आप वो जितना चाहें उतना डाल सकते हैं एज़ पर टेस्ट के हिसाब से। तो मैंने बारी-बारी से सारे पाउच ऐड कर दिए हैं इसके अंदर मैगी मसाले के। और अब हम इसको मिक्स करेंगे दोनों चम्मच की सहायता से। तो मैंने यहाँ पे दोनों जो हमारे फॉग होते हैं कांटे वाले, उससे मैं इसको मिक्स कर लूँगी, ताकि जो मैगी और वेजिटेबल्स हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाए। फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी लगती है। इस तरीके से आप मैगी बना के देखिए, एक एक दाना बनेगा और बच्चे और बड़े सभी को बहुत पसंद आएगी इस तरीके से अगर आप मैगी को बनाएंगे। और वैसे तो मैगी आप सब लोगों को आती ही होगी, लेकिन आप ज़रा इस तरीके से भी बनाकर देखिए फ्रेंड्स, यकीन मानिए आपकी मैगी एकदम खिली खिली बनेगी और आपका वेजी का जो टुकड़े हैं वो एक एक नज़र आएंगे और खाने में भी टेस्टी लगेगी। बच्चे और बड़े सभी को बहुत पसंद आएगी और आप झट से बन जाती है फ्रेंड्स, ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। और देखिए इस तरीके से मैंने इसको यहाँ पे मिक्स कर दिया है सारी मैगी को और सारी वेजिटेबल्स को अच्छे से।
तो ये हमारे यहाँ पे बनकर तैयार हो गई है मैगी मसाला और बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स और बनाने में भी बहुत इजी है। मैं तो हमेशा इसी तरीके से मैगी बनाना पसंद करती हूँ और इसको और एक एक दाना बना है एक एक खिली खिली सी मैगी बनकर तैयार हुई है हमारी फ्रेंड्स और जो बच्चे और बड़े सभी को बहुत पसंद आती है फ्रेंड्स। और अगर आपको देखिए और तैयार हो गई है हमारी मैगी मसाला। और फ्रेंड्स आपको कैसी लगी ये मैगी बनाने की रेसिपी फ्रेंड्स? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले फ्रेंड्स। और आप भी ट्राई कीजिए इस तरीके से मैगी को बनाना और कैसी बनी ये भी मुझे बताइए। और अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए इस रेसिपी के लिए। और फ्रेंड्स मिलती हूँ आपसे एक नई कुकिंग वीडियो के साथ अपनी नई वीडियो में। तो मेरे चैनल को फ्रेंड्स सपोर्ट कीजिए और मेरे चैनल और मेरे वीडियो को सपोर्ट करने के लिए thank you very much friends.